हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप अपने मोटोरोला के किसी भी फ़ोन में फ़ोटो या वीडियोस को हाइड करना चाहते हैं, छुपाना चाहते हैं, तो वो कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहली बात, मोटोरोला के फ़ोन में खुद की गैलरी तो होती नहीं है, तो आप कैसे छुपाएं कोई भी फ़ोटो को। उसके लिए आपको यहाँ पर फाइल्स में जाना है, फाइल मैनेजर ये फाइल्स में। इसके बाद आपको इमेजेस में जाना है। अब जो फोटो भी आप हाइड करना चाहते हैं, छुपाना चाहते हैं, उसे आप चुन लीजिए। मान लीजिए मुझे इस फोटो को हाइड करना है, ठीक है, तो इसके लिए मैं इस पर देर तक प्रेस करके रखूंगा और यहाँ पर तीन डॉट पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे रीनेम पे आना है। अब इस पर आपको देखिए यहाँ पर इसका नाम चेंज करके आ, इस पे टी ई एक्स टी, ठीक है, डॉट के आगे से लिखना है, डॉट यहाँ पर लगा होना चाहिए, ठीक है, और ओके कर दें और रीनेम पे क्लिक कर दें तो फोटो यहाँ से गायब हो जाएगी, आप देख सकते हैं। और अब चाहते हैं कि आप वापस से उस फोटो को लाना। देखिए ये फोटो अब आपको कोई भी गैलरी में नहीं मिलेगी। अगर आप प्ले स्टोर से भी कोई गैलरी डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पर भी ये फोटो नहीं मिलेगी। अगर आप इस फोटो को वापस लाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर सर्च पे आना है, यहाँ लिखना है आपको टेक्स्ट इस तरीके से और इसे सर्च कर देना है। तो यहाँ पर आपको आपकी इमेज मिल जाएगी जो आपने हाइड की थी। बट आप इस पर क्लिक करेंगे तो ओपन नहीं होगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं ओपन का कोई ऑप्शन नहीं है। किस पे भी क्लिक करेंगे तो इस तरीके से कुछ भी कुछ भी लिख कर आ जाएगा, आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। तो ये इस तरीके से ओपन नहीं होगी। तो आपको ओपन करने के लिए थ्री डॉट पे जाना है, रीनेम पे क्लिक करना है और ये जो टी ई एक्स टी आपने लिखा था इसे आपको लिखना है वापस से J P E G, okay कर दें, रीनेम कर दें, ठीक है। तो यहाँ से ये हट जाएगी और आपको वापस से इमेज के उसमें आपको मिल जाएगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं फोटो वापस आ गई है। इसी तरीके से अगर आप कोई वीडियो को हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ पर वीडियो में जाएं। मान लीजिए इस वीडियो को मुझे छुपाना है तो इस पर मैं देर तक दबाऊंगा और यहाँ तीन डॉट पे क्लिक करना है, रीनेम पे क्लिक करना है। यहाँ देखिए डॉट एम पी फोर लिखा है तो एम पी फोर को यहाँ से हटा देना है और यहाँ पर लिखना है T E X T, okay कर दें, रीनेम पे क्लिक कर दें। तो देखिए वीडियो यहाँ से चली गई है। वीडियो वापस लाना है तो बैक आए और सर्च करें T E X T, ठीक है, और सर्च कर लें। तो देखिए यहाँ पर वीडियो आ जाएगी। तो इस पर क्लिक करेंगे तो वीडियो ओपन नहीं होगी, इस तरीके से ऑप्शन मिलेगा। तो वही हमें करना है, थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए, रीनेम पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर हमें टेक्स्ट को डिलीट करना है और एम पी फोर यहाँ पर लिख देना है, ठीक है, और ओके कर दें, रीनेम कर दें। तो अब आप बैक आएंगे तो आपको वीडियोस में वो वीडियो वापस से मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब कर दें।